हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Mahesh Gurjar, programming, web development, mobile application development and game programming trainer. चलिए ये सेशन में एक लॉजिक समझते हैं, sum of digits. Sum of digits मतलब क्या? मान लो कि हमारे पास कोई एक नंबर है 246, कोई भी, तो ये नंबर के जितने भी digits है वो सारे digits का सम करना है। तो मान लो कि ये वेरिएबल का नाम है हमारे पास नंबर, तो कोई भी नंबर में से कोई एक digit निकालना हो तो मैथमेटिकली हम क्या लॉजिक लगाएंगे? तो कोई भी नंबर को हम क्या करेंगे, मॉड्यूलो बाई 10 करेंगे। Suppose 246 modulo by 10, not divide by 10, ठीक है। तो जब भी कोई नंबर को हम मॉड्यूलो बाई 10 करते हैं तो जो लास्ट digit होता है वो एज अ रिमाइंडर हमें मिलता है। एक छोटे नंबर से चेक करते हैं, सपोज 24 डिवाइड बाई 10, तो 10 टू ज़ा 20, रिमाइंडर क्या बचा 4। सेम टू सेम यहाँ पे चेक करते हैं 246 डिवाइड बाई 10, तो 24, तो इसका आंसर आएगा 240 और रिमाइंडर बचेगा 6। तो हमें क्या करना है, जो भी नंबर है उसको मॉड्यूलो बाई 10 करना है। तो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, 246 मॉड्यूलो बाई 10, तो इसका आंसर क्या आया हमारे पास, इसका आंसर आया 6। तो ये एक digit आया, तो ये जो भी digit आया उसको हमें टोटल में ऐड करना है, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या मिलना चाहिए, नेक्स्ट स्टेप में हमें मिलना चाहिए ये 4। तो 4 कब मिलेगा, जब हमारा नंबर 246 की जगह पे सिर्फ 24 बचेगा तब। तो ये कैसे आएगा आंसर, तो ये डिवीजन का आंसर है, ये मॉड्यूलो डिवीजन का आंसर है। हमें जो रिमाइंडर रिक्वायर्ड था वो हमने ले लिया। उसके बाद क्या चाहिए, उसके बाद हमें चाहिए ये डिवीजन का आंसर, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, 246 डिवाइड बाई 10, तो इसका आंसर क्या आया 24। तो ये एक स्टेप हुआ, ठीक है, ये step number 1। Same logic repeat करना है, लेकिन किसके साथ, जो बाकी बचा हुआ हमारा आंसर है इसके साथ। तो सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे, 24 मॉड्यूलो बाई 10, तो इसका आंसर क्या आएगा 4। तो ये जो digit आया वो digit हम टोटल के अंदर ऐड करा देंगे। उसके बाद फिर से डिवाइड करेंगे तो 24 डिवाइड बाई 10, तो क्या आंसर बचा हमारे पास 2, ठीक है। तो ये हुआ सेकंड स्टेप। अभी भी यही स्टेप फॉलो करना है, किसके साथ, जो हमारा आंसर बचा है इसके साथ। तो 2 बचा है, तो 2 मॉड्यूलो बाई 10, इसका आंसर आया 2, एंड 2 डिवाइड बाई 10, इसका आंसर आया 0, ठीक है। तो ये थर्ड स्टेप हुआ। अब जीरो है फाइनल आंसर, तो उसके बाद तो हमें कोई प्रोसेस नहीं करनी है। मतलब इसमें कितने स्टेप्स रिपीट करने पड़े, कितनी बार रिपीटेशन हुआ, ये वन टाइम, ये टू टाइम एंड थ्री टाइम, तो थ्री टाइम्स ये रिपीटेशन हुआ। हमारे पास नंबर क्या है, हमारे पास नंबर है 246, तो हम नंबर तक रिपीट नहीं कर सकते। अगर हमने ये रिपीटेशन में ले लिया i is equal to one, i less than और इक्वल टू नंबर, सपोज ऐसा कर दिया हमने i less than और इक्वल टू नंबर, तो ये कितनी बार रिपीट होगा, वन से लेके 246 टाइम। तो हमारे पास जो नंबर है उतनी बार रिपीट नहीं करना है, तो कितनी बार रिपीट करना है वो नंबर ही नहीं है हमारे पास। इसका मतलब ये हुआ कि ये अनफिक्स रिपीटेशन है, ठीक है। हम देख के, हमारी ह्यूमन आई है तो हम देख के पता कर सकते हैं कि भाई इसमें तीन डिजिट है, लेकिन कंपाइलर इसको तीन डिजिट के हिसाब से काउंट नहीं करता है, कंपाइलर इसको 246 के हिसाब से ही काउंट करता है। तो ये जो लॉजिक है, ये लॉजिक है हमारा अनफिक्स रिपीटेशन। तो अनफिक्स रिपीटेशन को भी कभी हमें रिपीटेशन से स्टॉप तो करना पड़ेगा। तो इसके लॉजिक में हम क्या सेट करेंगे, तो इसके लॉजिक में हम सेट करेंगे ये प्रोसेस कब तक रिपीट होनी चाहिए, जब तक हमारा नंबर जीरो से ग्रेटर है तब तक ये लॉजिक रिपीट होते रहना चाहिए, ठीक है। चलिए ये लॉजिक को हम प्रोग्राम में कन्वर्ट करते हैं। एक इंटीजर नंबर, फिर टोटल करना है तो टोटल इज इक्वल टू पहले से जीरो ले लेंगे, डिजिट लेना है तो एक डिजिट करके एक वेरिएबल ले लेते हैं डिजिट, ठीक है। चलो printf scanf address of number, मान लो कि यहां पे नंबर है हमारे पास वन टू थ्री, तो कहां तक ये स्टेप रिपीट करने थे, जब तक हमारा ये जो नंबर है वो नंबर जीरो से ग्रेटर है तब तक। तो अनफिक्स रिपीटेशन के लिए हमें while loop से प्रोग्राम बनाएंगे तो बहुत ही इजी रहेगा। तो हम क्या करते हैं, while loop, while loop के अंदर कंडीशन ये लिखेंगे while number greater than zero, जब तक ये नंबर ग्रेटर देन जीरो है तब तक ये कंडीशन ट्रू होती रहेगी। और अंदर जाके हमारा पहला स्टेप क्या है, डिजिट को एक्सट्रैक्ट करना। तो डिजिट कैसे एक्सट्रैक्ट होगा, नंबर मॉड्यूलो बाय टेन, तो इसका जो भी आंसर आया वो हम डिजिट नाम के वेरिएबल में स्टोर करा देते हैं, डिजिट इज इक्वल टू, ठीक है। तो नंबर मॉड्यूलो बाय टेन, ये सिचुएशन में क्या हुआ, चलो बाद में ड्राई रन करते हैं। तो ये जो भी डिजिट आया इस डिजिट को हमें टोटल में ऐड करना है, तो टोटल प्लस डिजिट।
और इसका आंसर टोटल में ही स्टोर करना है, तो total is equal to total plus digit. ठीक है, तो जो डिजिट आया उस डिजिट को हमने टोटल में स्टोर करा दिया। फिर नेक्स्ट टाइम जो हमारा नंबर है वो नंबर का एक डिजिट कट हो जाना चाहिए, तो वो डिवीजन से मिलेगा, तो नंबर डिवाइड बाय टेन, और इसका जो आंसर आया वो हम कहाँ पे स्टोर कराएंगे, नंबर में ही स्टोर कराएंगे, तो number is equal to number divide by ten. तो ये प्रोसेस पूरी रिपीट होती रहेगी कब तक, जब तक हमारा नंबर ग्रेटर देन जीरो है तब तक। उसके बाद लूप खत्म हो गई तो फाइनली हमें टोटल मिल जाएगा, तो टोटल हम यहाँ पे प्रिंट करा देंगे, प्रिंट एफ डबल कोटेशन के अंदर नंबर नहीं total, total is equal to percentage D comma करके टोटल। चलो सिंपल, अब इसको ड्राई रन करते हैं। स्टार्टिंग में हमारे पास नंबर क्या है, वन टू थ्री, तो one two three greater than zero true अंदर गया, तो one two three modulo by ten, तो लास्ट डिजिट होगा वो लास्ट डिजिट फर्स्ट स्टेप में हमें मिला थ्री। स्टार्टिंग में टोटल क्या है, जीरो, जीरो प्लस डिजिट थ्री, तो जीरो प्लस थ्री, तो ये स्टेप में टोटल क्या हुआ, थ्री। उसके बाद one two three divide by ten, तो इसका आंसर क्या बचा, ट्वेल्व। ठीक है, चलो नेक्स्ट टाइम आया तो twelve greater than zero condition true, तो ट्वेल्व मॉड्यूलो बाई टेन, इस स्टेप में क्या हुआ, डिजिट मिला टू, टोटल क्या था हमारा थ्री, तो थ्री प्लस टू, ये स्टेप में टोटल क्या हुआ, फाइव। फिर ट्वेल्व डिवाइड बाई टेन, ये स्टेप में आंसर क्या बचा, वन। फिर से आएगा वन ग्रेटर देन जीरो ट्रू, अंदर गया, वन मॉड्यूलो बाई टेन, ये स्टेप में आंसर आया हमारा वन। टोटल कितना था लास्ट में फाइव, तो फाइव प्लस वन टोटल हुआ six. Then one divide by ten तो जीरो। अब zero greater than zero condition false, बाहर निकल गया। इस टाइम पे हमारे पास टोटल क्या था, टोटल छह था, तो यहाँ पे टोटल प्रिंट हो गया सिक्स। तो फ्रेंड्स ये बहुत ही इजी लॉजिक है, आराम से एक बार देख लीजिए। आगे आने वाले जितने भी प्रोग्राम्स होंगे वो ये लॉजिक के ऊपर ही डिपेंडेंट होंगे। तो चलिए ये प्रोग्राम का प्रैक्टिकल करते हैं। Turbo C start file docel mount D D drive exit file new, comment में लिख देते हैं sum of digit, hash include stdio dot h, main function curly bracket start and stop, clear screen and get ch, save d drive courses c and loop number check कर लेते हैं, loop 27 है तो यहाँ पे लूप 28। एक नंबर डिक्लेयर कर लेते हैं, इंटीजर नंबर, डिजिट लेना है तो डिजिट एंड सम करना है तो total is equal to 0। Print F, enter value of number, scan F, percentage D, address of number. अब क्या करना है, अप टू ग्रेटर देन 0 तक रिपीट करना है तो while number greater than 0, अंदर जाके क्या करना है, डिजिट लेना है तो digit is equal to number modulo by 10, जो भी डिजिट आया वो टोटल में ऐड करना है तो total is equal to total plus digit and then number को डिवाइड तो करना ही है तो number is equal to number divide by 10। Loop खत्म होने के बाद हमारे पास टोटल कैलकुलेट हो गया है तो टोटल को प्रिंट करा देंगे, total is equal to percentage D comma करके total. Save, control F nine, number provide करते हैं 1 2 3, तो 3 प्लस 2 5, 5 प्लस 1 6।